Friends, welcome back to my channel. मैं स्मिता। आज के वीडियो में मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ अपना साड़ी वार्डरोब का ऑर्गेनाइजेशन और इसमें मैंने बहुत छोटी छोटी सी चीज़ें आपके साथ शेयर की हैं जिसके थ्रू मैंने इसको बहुत ही सिंपल तरीके से ऑर्गेनाइज़ किया है और उम्मीद करती हूँ ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगा, आपको पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं आपको दिखा देती हूँ मेरी वार्डरोब की एक्चुअल सिचुएशन। तो आप देख सकते हैं बिल्कुल बुरी तरह ये भरी हुई है और ये मेरे जो पाउचेज़ हैं इनमें साड़ी रहती हैं और ये सारे बेड बॉक्स में रहते थे, तो अभी मैंने ये निकाले हैं क्योंकि अभी थोड़ा सा मौसम ठीक हुआ है तो साड़ियों को धूप लगाना ये सारा काम भी शुरू करूँगी। और उससे पहले मैं चाह रही थी कि इस वाली वार्डरोब में सिर्फ मैं साड़ियाँ ही रखूँ। इसकी ड्रॉर्स में भी साड़ियाँ, कुछ अनस्टिच फैब्रिक, वो सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं, तो इसी वार्डरोब को मैं ऑर्गेनाइज़ करने वाली हूँ। तो सबसे पहला स्टेप तो यही है कि ड्रॉर्स को मैं खाली करूँ और साथ ही जो ऊपर वाला सेक्शन है उसको भी मैं अच्छे से खाली कर लूँ पहले, और उसके बाद फिर वन बाय वन मैं ऑर्गेनाइज़ करूँगी। तो यहाँ पे जो हैंग थे कपड़े वो मैंने अभी रहने दिए हैं, नीचे वाले कपड़े जितने भी थे वो मैंने हटा दिए हैं। यहाँ पर ये मेरे बेटे का एक ओल्ड गेम था, वो हार्ड बोर्ड का था, तो उसको मैंने एज अ बेस लगाया हुआ था यहाँ पे इसके ऊपर रखने के लिए। साथ ही ये सूटकेस का जो पार्टीशन होता है वो भी यहाँ पे है, क्योंकि ये तो अब यूज़ होते नहीं है इस तरह के सूटकेस, तो वो है। ड्रॉर्स भी मैंने खाली कर दी थी और आप देख ही सकते हैं कितनी ज़्यादा धूल थी जबकि इसमें लाइनर वगैरह लगे हुए थे। तो सबसे पहले इसको अच्छे से वैक्यूम करूँगी, फिर एक गीले कपड़े से साफ़ करके इसको ड्राई करने छोड़ूंगी। जब आप वार्डरोब को क्लीन कर रहे हो उस टाइम आप ध्यान रखिए कि आपकी वार्डरोब में किसी तरह के इंसेक्ट्स तो नहीं आ रहे या फिर कहीं से सीलन तो नहीं है या किसी और तरह का जो भी प्रॉब्लम है उसे आप पहले फिक्स कर लें, उसके बाद ही इसमें कपड़े रखें। तो मैंने यहाँ पे अच्छे से वैक्यूम कर लिया, गीले कपड़े से भी साफ़ कर लिया। उसके बाद मैं यहाँ पे एक डिसइनफेक्टेंट सोल्यूशन स्प्रे कर रही हूँ जिसमें मैंने नेफ्थलीन बॉल भी डाली हुई है और रबिंग अल्कोहल है, ये मिक्सचर है, तो इसको मैं इस तरह से डाल दूँगी तो एक तरह से डिसइनफेक्टेंट का ही ये काम करेगा। आपके पास लाइनर है तो आप लाइनर यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो इस तरह के पुराने कैलेंडर हमारे घर में होते ही हैं।
इनका जो पेपर है वो काफ़ी थिक होता है और ग्लॉसी होता है, तो ये भी बहुत अच्छे से आपके लाइनर की तरह काम करेंगे। तो बिना किसी इन्वेस्टमेंट के, बिना खर्चे के आप ये वाले कैलेंडर को अपने लाइनर की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो ये देखिए छोटा कैलेंडर था तो इस तरह से मैंने दो शीट लगाई हैं। ऊपर वाले पोर्शन में यहाँ पे सूटकेस का जो आ, का पार्टीशन था वही मैंने रख दिया है और ये गेम भी अब यूज़ में नहीं आता है, हार्ड बोर्ड का है, तो उसको भी एज अ बेस मैं यूज़ कर रही हूँ और इसी के ऊपर सारा सामान रखने वाली हूँ। इस बार जितनी भी साड़ियाँ हैं वो मैं इस तरह से हैंग करके रखने वाली हूँ और जो बाकी हैं वो मेरी ये साड़ी बॉक्सेस में आ जाएंगे आराम से। तो यहाँ पर इस तरह से जो लेंथ आती है ना साड़ियों की, इससे अगर आप बिना प्रेस के भी साड़ी को हैंग करके रखते हैं तो बहुत अच्छे से वो रहती हैं। तो और इस तरह से हैंग रहती हैं साड़ियाँ तो आपको दिखती हैं और तो यूज़ भी हो पाती हैं। अब फेस्टिवल आने वाले हैं तो उनमें भी अगर आपको साड़ियाँ पहननी है तो इस तरह से हैंग रहेंगी तो आपको बहुत ही ईजी होता है उन्हें पिक करना और यूज़ करना। आप इनको कवर के साथ भी रख सकते हैं, मैं आपको आगे शेयर करूंगी कि किस तरह के क्लोथ कवर आप ले सकते हैं इनको हैंग करते टाइम। बट अभी मानसून सीज़न में इनको मैं खुला ही हैंग कर रही हूँ। ये पहली जो ड्रॉर है इसमें मैंने रखे हैं सारे अनस्टिच फैब्रिक, कुछ सूट्स के कपड़े हैं, कुछ ब्लाउज़ के कपड़े हैं, इस तरह से सारे हैं। ये भी इधर उधर पड़े रहते हैं तो आपको ध्यान नहीं रहता जब आप स्टिच कराने जाते हैं। कुछ विंटर्स के सूट हैं मेरे इसमें तो वो मैं इस बार स्टिच कराऊंगी, तो उनको मैंने इस वाली ड्रॉर में रख दिया। कुछ साड़ियाँ हैं जो मुझे प्रिपेयर करानी है वो मैंने ऊपर रखी हैं, उनको भी मैं ड्रॉर में ही रखने वाली हूँ। अब यहाँ पे जो ये एक ड्रॉर खाली है इसमें मैं ऑर्गेनाइज़ करने वाली हूँ अपने सारे ब्लाउज़। तो यहाँ पे ये शू बॉक्स था मेरे पास, उसको मैंने लिया है और इसको मैं ऊपर से इसका कैप मैंने कट कर दिया। इसी तरह के दो शू बॉक्स लेके मैं यहाँ पे एडजस्ट करने वाली हूँ। अगर आपके पास ड्रॉर के साइज़ की बास्केट है तो आप उसको भी यूज़ कर सकते हैं। अभी मेरे पास एज सच कोई इस तरह का साइज़ की बास्केट नहीं थी तो मैं इनको यूज़ कर रही हूँ। बाद में अगर मुझे लगेगा कि इस साइज़ की बास्केट मुझे कोई मिलती है तो फिर मैं इनको रिप्लेस करके यहाँ पे बास्केट यूज़ करूँगी। जब भी आप कोई स्पेस ऑर्गेनाइज़ करें तो जो भी रिसोर्सेज आपके पास हों उस टाइम पे उनका यूज़ करके ही आप यूज़ करें, ताकि आपको एक आइडिया लग जाए कि ये आपके लिए काम भी कर रहा है कि नहीं। जैसे मैं आज फर्स्ट टाइम इस तरह से बॉक्सेस में अपने ब्लाउज़ अरेंज कर रही हूँ तो ये मुझे नहीं पता कि ये मेरे लिए वर्क करेगा कि नहीं करेगा। तो आप पहले ही किसी महंगी चीज़ पे इन्वेस्ट ना करें, जैसे कि बास्केट या फिर कोई और ऑर्गेनाइज़र। तो जो चीज़ें आपके पास पड़ी हैं उनमें ही अगर आप ऑर्गेनाइज़ कर लेते हैं तो अगर आपको ठीक लगता है तो आप आगे इन्वेस्ट कर सकते हैं किसी अच्छे ऑर्गेनाइज़र पे। बट इस तरह से आपको एक रफ़ आइडिया लग जाएगा कि ये आपके लिए काम कर रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे ये दोनों बॉक्सेस में मैं इस तरह से ब्लाउज़ अपने अरेंज कर रही हूँ और इनको मैंने हाफ वे फोल्ड किया है। इसमें सारे ब्लाउज़ नहीं हैं, कुछ ब्लाउज़ मैं आपको दिखाऊंगी मैं कहाँ रखती हूँ। मैंने पहले भी शायद शेयर किया हुआ है। एक साड़ी पाउच था, उसी के अंदर मैंने सारे ब्लाउज़ रखे हुए हैं। यहाँ पर वो ब्लाउज़ हैं जो मुझे इस टाइम पे फिट आते हैं और इनको मैं मिक्स एंड मैच करके कुछ और साड़ियों के साथ भी यूज़ करती हूँ। हैवी साड़ियों के ब्लाउज़ मैं यहाँ पे नहीं रखती हूँ, उनको मैं साड़ी के साथ ही रखती हूँ। तो ये रेगुलर यूज़ वाली जो साड़ियाँ होती हैं उनके ब्लाउज़ हैं।
वैसे तो मैं रेगुलर साड़ी नहीं पहनती हूँ, बट इस तरह से अरेंज करूँगी तो शायद ये मेरी नज़र में आएंगी और ये पहनी जाएंगी। तो ये सोच के ही मैं ये Wardrobe इस तरह से ऑर्गेनाइज़ कर रही हूँ। ये दोनों ही बॉक्सेस यहाँ पे बहुत अच्छे से फिट हो गए हैं। इसमें थोड़ी सी जगह बची थी, थोड़ी सी पहले मुझे लगा कि मैं आगे की तरफ खाली छोड़ती हूँ, बट फिर लगा कि Blouse शायद बार बार बॉक्स को खिसकाने से ना बॉक्स टूट सकता है, तो फिर मैंने बॉक्स आगे की तरफ रखा और पीछे जो स्पेस मेरी बच गई थी उसमें कुछ पुरानी साड़ियाँ मैंने इस तरह से रख दी हैं जो मुझे नहीं पहननी है, बट मुझे किसी को देनी है तो मैं यहाँ से आराम से पिक कर सकती हूँ। तो इस तरह से ये चीज़ें मैंने ऑर्गेनाइज़ कर दी हैं। साइड में ये वाला भी अच्छे से फुल हो गया है और ये ड्रॉर आराम से बंद हो रही है, सबसे बड़ी बात, और ये चीज़ें सारी अच्छे से दिख रही हैं। तो ये वाली ड्रॉर मेरी इस तरह से ऑर्गेनाइज हो गई है। अब जो ड्रॉर्स मेरे पास हैं उसमें मेरे जो साड़ी पाउचेज़ है वो मैं रखती हूँ। यहाँ पर ये वाला है Petticoat के लिए, तो इसमें मेरे कम से कम 25 से 30 Petticoat बहुत आराम से आ जाते हैं। तो इसको मैं काफ़ी लंबे टाइम से यूज़ कर रही हूँ और काफ़ी अच्छी क्वालिटी का ये है। तो ये देखिए इसमें कुछ Petticoat इस तरह से रखे हुए हैं और कुछ मैंने अभी वॉश करके अलग रखे हैं, तो उनको भी मैं इसी में रखने वाली हूँ। तो देखिए अब कितने सारे इसमें ऑलरेडी हैं और कुछ मैंने साइड में रखे हुए हैं, तो उनको निकाल के एक बार इनकी तह ठीक करके इनको फिर से रखूँगी। और यहाँ पे जो हमारी बेल्ट वाला साइड है ना, वो अल्टरनेटिव पैटर्न में आपको रखना है, यानी कि एक ऊपर एक नीचे इस तरह से करके आप रखेंगे ना तो बहुत अच्छे से आपका स्टैक रेडी हो जाएगा और जिप भी बहुत ईजीली लग जाती है इस तरह से। सेकंड ड्रॉर में इस तरह से ये पाउचेज़ हैं मेरे पास, कुछ साड़ी पाउचेज़, कुछ फैब्रिक में हैं और कुछ ये प्लास्टिक वाले हैं। तो इनमें मैंने साड़ियाँ रखी हुई हैं, जो मेरी सिल्क साड़ियाँ हैं वो सारी इस तरह से, और कुछ जो सिंथेटिक साड़ियाँ हैं वो साइड में मैंने फ़ोल्ड करके रखी हैं। इसमें नीचे वाले ड्रॉर में मेरी कुछ ऐसी साड़ियाँ हैं जो मैं बहुत कम यूज़ करती हूँ, तो उनको मैंने इस तरह से रखा है। साइड में ये तीन पाउच की जगह इसमें आराम से है, तो ये एक में Petticoat आ गए, एक बीच वाले में मिक्स साड़ियाँ रखी हुई हैं। और ये जो रेड वाला पाउच है ना, इसमें मेरे डिफरेंट ब्लाउजेज़ रहते हैं, कुछ तो मैंने निकाल दिए हैं अभी बाहर, कुछ इसमें रखे हुए हैं। इनको इसकी एक्चुअली जिप ख़राब हो गई तो मुझे ये रिपेयर कराना है, तो उसके बाद इसको अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करूँगी। तो अभी एज सच कुछ इसमें चेंज नहीं किया है, जो इसमें बच गए हैं वो मैंने एज सच इज़ रख दिए हैं इसमें। तो इस तरह से ये ड्रॉर भी हो गया है। अब आ जाते हैं लास्ट ड्रॉर की तरफ। तो इसमें यहाँ पे काफ़ी सारे मेरे जो पर्सेस वगैरह हैं वो मैंने पेपर बैग के अंदर रखे हुए हैं। और ये हैं कुछ साड़ी पाउचेज़ या कोट के जो कवर होते हैं वो सारे। तो आजकल मानसून सीज़न में मैं कवर करके नहीं रखती हूँ, एक बार धूप दिखा दूँगी कपड़ों को, उसके बाद ये सारे कवर यूज़ होने वाले हैं, तो ये मैंने इसमें रख दिए हैं। तो इस तरह से मेरी ये चारों ड्रॉर अच्छे से ऑर्गेनाइज हो गई हैं। आपको मैं दिखा देती हूँ one by one. First drawer में है Blouse और कुछ अनस्टिच फैब्रिक।
कुछ अनस्टिच सूट और फैब्रिक मेरे पास अलग से भी रखे हुए हैं इस तरह से ये, तो इनमें से कुछ तो मुझे खुद के लिए रेडी कराने हैं और कुछ ऐसे हैं जो किसी को देने वगैरह के काम में आएंगे, तो वो भी मैं सारे ऊपर वाले सेक्शन में रखने वाली हूँ, क्योंकि फेस्टिवल सीज़न में हम लोगों को किसी ना किसी को कुछ ना कुछ देना होता है, तो उस टाइम पे ये काम आ जाएंगे। तो इस तरह से एक बार ऑर्गेनाइज हो जाती है ना Wardrobe, तो आपको पता चल जाता है आपको क्या रखना है, क्या देना है, क्या डिस्कार्ड करना है, वो सारी चीज़ें। तो एक बार इस तरह से ऑर्गेनाइज हो गई है तो उसके बाद अब आपको इसको यूज़ करना काफ़ी ईजी हो जाता है। तो देखिए ये है ऊपर से लुक कुछ Wardrobe का। तो यहाँ पे जो ये साड़ियाँ हैंग की हुई हैं ये यूज़ होंगी इस बार फेस्टिवल पे, और बाकी जो ड्रॉर्स वगैरह में रख दिए वो भी मैंने एक बार उनकी तह खोल कर उनको पलट के रख दिया है। तो ये वन बाय वन इस तरह से मेरी ड्रॉर की सिचुएशन कुछ। नीचे हैं पर्सेस और ये extra sari cover, coat cover. Second जो नीचे से स्टार्ट होता है उसमें Blouse हैं, कुछ एक्स्ट्रा साड़ी, कुछ petticoats हैं, तो वो सारे एक जगह पे हैं। इसमें मेरी सारी सिल्क साड़ियाँ हैं जो पाउचेस में मैंने रखी हुई हैं, और कुछ सिंथेटिक साड़ी हैं जो नई हैं वो यहाँ पे रखी हुई हैं। सबसे ऊपर मैंने जैसे मैंने आपको दिखाया Blouse हैं सारे, और एक तरफ पे अनस्टिच फैब्रिक रखा हुआ है। तो इस तरह से ये कुछ ये पाउचेस में ऊपर रखे हैं जो मैंने इस बीच देने हैं या कुछ स्टिच कराने हैं उस तरह से। तो ये है। और पीछे ये कुछ पुरानी साड़ियाँ हैं जो मैं हो सकता है इस बार दिवाली पे मेड को दे दूँ, तो उस तरह से मैंने रखी हुई है, एटलीस्ट वो दिख जाएंगी मुझे। अदरवाइज़ जब देना होता है तो हमें बहुत मुश्किल होता है खोजने में कहाँ रखा है कहाँ रखा है, तो वो ना हो इसलिए इन साड़ियों को इस तरह से हैंग करके मुझे बहुत अच्छा लग रहा है। एक्चुअली मैं इस तरह से अपनी मदर को देखती थी बचपन से, उनकी Wardrobe इसी तरह से रहती थी, सारी साड़ियाँ उनकी हैंग रहती थी क्योंकि वो टीचर थी और उनको एवरीडे साड़ी ही पहननी होती थी, तो बहुत अच्छे से वो रखती थी। अगर उनकी साड़ी आयन भी नहीं है ना तो भी वो बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज करके रखती थी, और उन्हीं का मैंने बचपन से देखा है। बट मैंने कभी साड़ी को इतने अच्छे से रखा नहीं, मेरे हमेशा सूटकेसेस में या फिर बेड बॉक्स में ही साड़ियाँ रहती थी क्योंकि मैं पहनती नहीं हूँ ज़्यादा। अब मुझे लगा कि चलिए इनको भी एक स्पेस देते हैं और जो बचपन का एक सपना था ना मेरा, वो पूरा करते हैं। यहाँ पर मैं आपको दिखा रही हूँ दो तरह के साड़ी पाउच। ये जो वाइट वाला ये थोड़े से हल्की क्वालिटी में है और इसमें नीचे ट्रांसपेरेंट शीट लगी हुई है ताकि आपको दिखे क्या इसके अंदर आपने रखा हुआ है। दूसरा ये थोड़ा सा हैवी है, इसमें बीच में ट्रांसपेरेंट शीट है तो आपको बीच में से दिखेगा कि इसके अंदर क्या रखा हुआ है। इस तरह के पाउचेस भी आपके लहंगे, भारी साड़ियों को अगर आप हैंग करके रखते हैं ना तो उसके लिए काफ़ी काम आते हैं, तो इन पे भी आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, डस्ट प्रूफ रहेगा। तो जैसे अभी मैंने साड़ियाँ अपनी ऐसी खुली रखी हैं, बट कुछ टाइम बाद उन पे कुछ साड़ियों पे मैं कवर लगा दूंगी जिनको मैं यूज़ कर लूँगी, तो इस तरह से उनको रखूँगी। तो अगर हैंग करके रखनी है तो इस तरह के कवर मस्ट हैं, आप इनको ज़रूर परचेज़ कीजिएगा। बहुत सस्ते आ जाते हैं, 12 के सेट में, 10 के सेट में इस तरह से आते हैं। वैसे मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो वहाँ से भी आप चेक कर सकते हैं।
अगर आप इस तरह के साड़ी कवर में इन्वेस्ट नहीं करना चाहते हैं तो आपके पास अगर कोई कॉटन का पिलो या कुशन कवर पड़ा हो तो उसको भी एज अ साड़ी कवर आप यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि ये कॉटन के बने होते हैं और काफ़ी धुल चुके होते हैं तो उनके कलर वगैरह भी नहीं निकलता है। तो इसमें जिप भी होती है, आप ऊपर से जिप बंद कर सकते हैं। तो जैसे ये दो साड़ियाँ हैं मेरे पास जो अभी मेरे को यूज़ नहीं करनी है तो इसको मैं इसके अंदर इस तरह से रख दूँगी और ऊपर से जिप है, जिप लगा के आप इसको बंद कर सकते हैं। और कॉटन के कपड़े के अंदर बहुत अच्छे से रहते हैं, इसमें आप नेफ्थलीन बॉल डाल सकते हैं अगर आपकी सिंथेटिक साड़ियाँ या कॉटन की साड़ियाँ हैं। सिल्क साड़ियों में आप नेफ्थलीन बॉल का यूज़ ना करें क्योंकि जरी ख़राब होने के चांस होते हैं और सिल्क में भी कई बार जो फैब्रिक होता है ना वो ख़राब हो जाता है, तो वो ना करें। बट इस तरह के जो साड़ी के लिए बैग्स आते हैं ना, ये बहुत पतली क्वालिटी के भी आते हैं। जैसे ये मेरे पास एक है, कुछ थोड़े हैवी आते हैं, तो मेरे पास काफ़ी तरह के ये हैं। इनको मैं वैसे भी अपने सूट्स वगैरह रखने के लिए भी यूज़ करती हूँ और साड़ी रखने के लिए भी। तो इसमें अगर एक बार आपने रख रखे हैं ना तो आप किसी भी जगह रखते हैं तो आपको बार बार उनकी तह नहीं ख़राब होती और आपको एक जगह चीज़ें मिल जाती हैं। तो बेड बॉक्स के अंदर कुछ रखना है तो इस तरह के पाउचेज़ ये काम आते हैं काफ़ी। और ये बैग्स ना वॉशेबल भी हैं, आप इनको फ़ोल्ड करके भी रख सकते हैं जब यूज़ में नहीं हो रहे। तो जैसे मैंने कुछ साड़ियाँ हैंग कर दी हैं तो मेरे पास ये दो तीन इस तरह के पाउचेज़ खाली हो गए थे, तो दो तो मैं अपनी दूसरी वार्डरोब में यूज़ करने वाली हूँ और एक को मैं इस तरह से फ़ोल्ड करके इसी वार्डरोब में रख दूँगी ताकि कभी अगर ट्रैवलिंग में भी यूज़ करना है तो उसको यूज़ कर सकें। तो ये काफ़ी अच्छी चीज़ें हैं, इनको आप फॉलो कर सकते हैं और अपने बजट के हिसाब से आप इनकी क्वालिटी वगैरह देख कर इनको परचेज़ भी कर सकते हैं। काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल मुझे लगता है। तो आज का वीडियो यहीं तक रखते हैं। उम्मीद करती हूँ आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही अपना फीडबैक शेयर करना नहीं भूलें। मैं मिलती हूँ आपसे किसी और नई इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ, तब तक के लिए bye, thank you, thanks for watching.